आपको इन आइडेंटिटीज की जड़त पढ़ती होगी और x प्लस a whole square, x प्लस a whole cube ये फॉर्मॉला आपको याद भी होगा लेकिन सपोज कि जिये आपको x प्लस a whole power 4 कल्कुलेट कर रहा है तो क्या करेंगे आपको multiply करना होगा इसके लिए समय चाहिए, लंबा space चाहिए लेकिन अगर आपको कोई x प्लस a power 6 कल्कुलेट करने के कहते तब क्या करेंगे? तब तो ज़्यादा मुस्किल हो जाएगी ना तो इसके लिए हम एक shortcut technique सीखेंगे जिसकी help से इस तरह के किसी भी power को गर expand करना है यहाँ तक कि अगर आप चाहे तो x प्लस a power 999 को भी आप expand कर सकते हैं बस आपको उतना बड़ा paper होना चाहिए आपके पास कैसी करना है? इसके लिए एक pascal triangle बनाएंगे rule क्या है? 1 से start करेंगे, 1 पर इक खतम करेंगे so 1 से start, 1 पर खतम और जगर middle में कोई space आता है तो उसमें उन दोनों नंबरों का sum लिखेंगे जैसे यहाँ पर 1 से हमने start किया दोनों का sum 1 1 से start किया, दोनों नंबर का sum और again 1 फिर 1 से start कर रहे हैं, दोनों नंबर का sum कर रहे हैं और फिर क्या कर रहे हैं? लेकिन धेरणना खतम 1 पहीं करना है, जैसे again 1 here we have 5, then 10 then 10, 5 1, 1 6, 15 20, 15 6, 1 1, 7 21, see 35, 35 21, 7 1, अब यहाँ इसे धेरणना है यह 0 पावर है X0 के लिए है, यह 1 2, 3, 4, 5, 6, 7 अब आपको किसका लिखना है? सब्पोज कि हमें X प्लस A पावर 6 लिखना है तो हमारा 6 के लिए यह लाइन है तो क्या करेंगे? हम सीधे X प्लस A पावर 6 और एक लाइन में जो भी नंबर्स हैं उनको लिख लेना है 1, 6 15 20 15, 6, 1 अब क्या करना है? फर्स्ट टर्म में जो X है उसकी हाइस पावर से स्टार्ट करेंगे और A की लिएस पावर तो A पावर 0,1 होता है लिखने की जोड़त नहीं प्लस X की पावर को आप डिग्रीज घटाते जाईए और A की पावर को बढ़ाते जाईए यहीं, X पावर 1 घट गया तो A पावर बढ़ गया X पावर को हमने घटा दिया है A को बढ़ा दिया है हमने X को यह घटा दिया हमने A को बढ़ा दिया हम क्या कर रहे है? X को डिग्रीज करते जा रहे हैं घटाते जा रहे हैं और A को बढ़ाते जा रहे हैं कि देखो X फिर A5 लास्ट में X 0 हो गया तो A6 आ गया इसको लिख देते हैं और यह हमारा सिंपल सा एक एंसर हो जाएगा ध्यान रखना है हरे टर्म के अंदर इस पूरे में एक अच्छी बात क्या है जो भी टर्म्स आए हैं उनको इस पर मैं प्रॉपर वे में आपको लिख के दिखा रहा हूं और कुछ नहीं मैं अभी नया कुछ नहीं हो रहा है इसमें एक चीज़ और विसे इस बात इसमें दिखिए कि जो भी नंबर्स यूज़के उनकी पावर हमेसा एकोल रहती है चीज़ तो भी निखिए अब मैं एक लाइन मी लेग रहा हूं यह एक प्लस अब आपर एट लिखना है तो मुझे इस पास्कल ट्रेंगल को 7 पावर 8 ले जाना है तो 1, 8, 28, it is 56, 70, 56, again 28, then 8, 1, see मैं एक से स्टार्ट किया हूं X पावर हाइस्ट, then अगला नंबर 8 है, X की पावर को डिक्रीस कर रहा है, A को इंक्रीस कर दिया अगला नंबर 28, X की पावर को डिक्रीस, A पावर को इंक्रीस, then 56, X5, AQ, then again 70, so X4, A4, 8 रहे हा हमेशा then plus 56, X3, A5, plus 28, so X2, A6, then 8, X, and A7, and last A to power 8 ना, तो कितना असान है यहनि इसकी हेल्प से हम जितना बड़ा ट्रेंग, जितने पावर को एक्सपेंशन करना है, हमें इस ट्रेंगल को उतना बड़ा बनाना हुगा यह देखने वे एक ट्रेंगल जैसा लगता है, इसलिए इसका नाम और पास्कल मेंटमेटिशन ने इसको ड्राइव किया था, इसलिए इसको पास्कल ट्रेंगल करते हैं एक और बात, कोई स्टुएंट्स कहा सकता है, कि नहीं सर, यहां तो माइनस है, तो क्या करेंगे सपोस करो प्लस की जगा माइनस, हमें क्या करना है, जो अल्टरनेटिवली प्लस माइनस पूट करना है, पहला प्लस था, तो फिर माइनस प्लस है, फिर माइनस प्लस है, माइनस प्लस माइनस प्लस, इन्हीं क्या करेंगे, पहला प्लस, फिर माइनस, प्लस माइनस कि हमें असानी सी एक्सपेंशन मिल जाएगा इतने नहीं इसको क्लास 11 की टिग्निमेटरी के फामले में भी यूज कर सकते हैं जिसके लिए आपको मेरा दूसरा वीडियो देखना होगा और इस तरह के और मैस ट्रिक्स के लिए कि मैस ट्रिक मैस शॉटकट के फ़न वीद में इसके लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद